प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की जनता के लिए अच्छे दिन लाने का वादा किया था। साढ़े सात साल बाद निष्कर्ष निकल रहा है कि वो महंगे दिन ले आए हैं। लोग फल, सब्जी जैसी रोजमर्रा की जरूरत वाली चीजों को खरीदने से पहले भी दो बार सोचने लगे हैं। सोशल मीडिया पर टमाटर की तुलना सोने से की जा रही है। रिकॉर्ड तोड़ने की इच्छुक मोदी सरकार ने पिछले साल बेरोजगारी का रिकॉर्ड तोड़ने के बाद अब एक और नया रिकॉर्ड तोड़ दिया है। देश में होलसेल यानी थोक महंगाई 12 साल के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है। फ्यूल, सब्जी, दूध और अंडे के दाम बढ़ने से आम आदमी की कमर टूट गई है। मंगलवार को जारी हुए सरकारी डेटा के अनुसार नवंबर महीने में थोक महंगाई दर पिछले महीने के बारह दशमलव पाँच चार फीसदी से बढ़कर चौदह दशमलव दो फीसदी हो गई है। इस दर के बढ़ने का मतलब है कि उन चीजों का दाम भी बढ़ जाना जो थोक में बिकती हैं, जैसे कि ईंधन और बिजली, दूध, अंडे, मांस, आलू, टमाटर और दूसरी सभी सब्जियां। खाने पीने की चीजों वाली थोक महंगाई दर तीन दशमलव शून्य छह फीसदी से बढ़कर छह दशमलव सात फीसदी हो गई है। फ्यूल एंड पावर की थोक महंगाई सैंतीस दशमलव अठारह फीसदी से बढ़कर उनतालीस दशमलव आठ एक फीसदी हो गई है। इसी तरह दूध, आलू और दूसरी सब्जियों के दामों में भी तेजी से इजाफा हुआ है। आप ये मत सोचिए कि ये महंगाई सीजनल है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने तो कह दिया है कि महंगाई दर में तेजी बनी रह सकती है। इसका मतलब लोग टमाटर खरीदते समय रोएंगे, अपनी गाड़ी में पेट्रोल या डीजल भरवाते समय रोएंगे, बिजली का बिल देखकर रोएंगे। और वो करे भी तो क्या करे। मोदी जी तो कहा करते थे, दिल्ली में बैठी कांग्रेस की सरकार महंगाई से त्राही त्राही कर रही गरीब जनता के घाव पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। स्मृति ईरानी सड़कों पर सिलेंडर लेकर निकल जाती थी, लेकिन अब सब मंदिर का राग अलाप रहे हैं। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर उद्घाटन को इवेंट बना रहे हैं, मथुरा में तमाम कृष्ण भक्तों को भड़का रहे हैं।